Welcome to my channel friends. बहुत दिनों के बाद मैं आज वीडियो कंटिन्यू कर रहा हूँ और ये एम्पलीफायर सीरीज़ DesigningAudioPowerAmplifier की वीडियो नंबर फोर है। और अगर आप भूल गए हों कि किस तरीके से चीज़ें डिज़ाइन की जाती हैं, क्या क्या एक्सप्लेनेशन मैंने दिया है, तो आप एक बार फिर से रिवाइज़ कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी लंबा गैप हो चुका है और इस गैप का रीज़न कुछ मेरी प्रोफेशनल मजबूरियां हैं। इसके पहले जो भी एम्पलीफायर डिज़ाइन का वीडियो मैंने बनाया था उसमें आपने देखा कि इनपुट स्टेज किस तरीके से काम करता है और वीएस किस तरीके से काम करता है। इसके साथ में ही मैंने आपको डिटेल में बताया था कि एक ट्रांजिस्टर कॉमन इमीटर मोड में किस तरीके से एम्पलीफायर का काम करता है। तो अब आगे हम चलते हैं, देखते हैं कि एम्पलीफायर में हमारा Driver Stage किस तरीके से काम करता है। और कुछ लोगों के कमेंट से मुझे पता चला कि उन्हें पिछला वीडियो यानी कि वीएस स्टेज के बारे में बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं हुआ, तो यहाँ पर मैं हल्का सा थोड़ा सा आपको और बता दूंगा जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। जैसे कि इनपुट स्टेज को अगर फिर से रिवाइज करते हैं तो ये मेन ट्रांजिस्टर हमारे इनपुट के हैं और ये इनके लिए मिरर है, करंट मिरर है, जिससे इनकी आउटपुट बढ़ जाती है। और ये इसका कांस्टेंट करंट सोर्स है। क्योंकि ये ट्रांजिस्टर क्लास ए एम्पलीफायर के तौर पर काम कर रहे हैं, इसलिए इनको हमेशा कांस्टेंट करंट सोर्स चाहिए। इसलिए इन दो ट्रांजिस्टर की हेल्प से हमने एक कांस्टेंट करंट सोर्स बनाया है जो इन दो मेन इनपुट ट्रांजिस्टर को पावर सप्लाई देता है। बहुत सारे एम्पलीफायर्स में आपको इन जगहों पर ट्रांजिस्टर की जगह सिर्फ रेजिस्टेंस दिखाई देगा। तो DesigningAudioPowerAmplifier का यही सब फ़र्क है। अगर कोई सिंपल एम्पलीफायर बनाना है तो इन ट्रांजिस्टर की जगह हम रेजिस्टेंस भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर हमें एक हाई क्वालिटी का और स्टेबल एम्पलीफायर बनाना है तो ये constant current source, current mirrors, ये सारी चीज़ें आपके इनपुट स्टेज में लगानी पड़ती हैं। और जितना ही ज़्यादा हम अपने एम्पलीफायर को सोफिस्टिकेटेड बनाते हैं उतनी ही उसकी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती जाती है। अब ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम एक सिंपल डिज़ाइन चाहते हैं या हम एक कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन चाहते हैं। तो ये बिल्कुल उसी तरीके से है कि हमारी पावर रिक्वायरमेंट क्या है। अगर बहुत ही हाई पावर का एम्पलीफायर हम बना रहे हैं तो उसमें हम एरर का रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि अगर थोड़ा भी एरर आया तो वोल्टेज और करंट इधर उधर बढ़ेगा और एम्पलीफायर में डिस्टॉर्शन भी आ सकता है और एम्पलीफायर हमारा ख़राब भी हो सकता है। तो जब भी हम हाई पावर एम्पलीफायर बनाते हैं या अच्छी क्वालिटी का एम्पलीफायर बनाते हैं तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोलिंग कंपोनेंट्स लगाते हैं। वहीं पर अगर हम एक सौ डेढ़ सौ वाट का एम्पलीफायर बनाते हैं तो उसमें इतने ज़्यादा कंपोनेंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जब मैं आगे आपसे एक प्रैक्टिकल एम्पलीफायर का डिस्कशन करूंगा तब मैं आपको बताऊंगा कि इसमें से कब कहाँ कौन सी चीज़ लगानी है और कौन सी चीज़ छोड़नी है। लेकिन फ़िलहाल में मैं आपको सारे कंपोनेंट्स के काम बता देता हूँ, सारे सेक्शंस के काम बता देता हूँ कि काम वो किस तरीके से करते हैं। जैसा कि आपने मेरे पिछले वीडियोस में देखा था कि ये इनपुट स्टेज के मेन ट्रांजिस्टर हैं जिनको एल टी पी पेयर बोलते हैं, लॉन्ग टेल पेयर। बहुत ही सिंपल एम्पलीफायर में इन सारे तामझाम की जगह सिर्फ एक ट्रांजिस्टर भी यूज़ किया जाता है। आप सोच लीजिए कि छः ट्रांजिस्टर की जगह एक ट्रांजिस्टर यूज़ किया जाता है। और बहुत सारे सोफिस्टिकेटेड एम्पलीफायर में ये सिक्स की जगह ट्वेल्व ट्रांजिस्टर भी यूज़ किए जाते हैं। तो ये डिज़ाइनर के ऊपर डिपेंड करता है। और एल टी पी पेयर का जो दूसरा ट्रांजिस्टर है उसको यहाँ से एम्पलीफायर के आउटपुट से फीडबैक मिलता है।
और इन दोनों ट्रांजिस्टर को कांस्टेंट करंट यहाँ से मिलता है। दो ट्रांजिस्टर को मिला के एक कांस्टेंट करंट का सोर्स बनाया गया है और दोनों ट्रांजिस्टर पे अच्छे तरीके से लोडिंग हो। अगर सिंपल आप रेजिस्टेंस से लोडिंग करेंगे तो एक ट्रांजिस्टर पे लोड ज़्यादा होगा, एक पर कम होगा। इसलिए यहाँ पर दो ट्रांजिस्टर की हेल्प से एक करंट मिरर सर्किट बनाया गया है, जिसकी वजह से दोनों ट्रांजिस्टर पर इक्वल लोड पड़ता है और गेन हमें काफ़ी अच्छा मिलता है। तो ये तो हो गया हमारा इनपुट स्टेज। अभी दूसरा हमारा आ गया वी एस स्टेज, जो कि पिछले वीडियोस में मैं आपको बता चुका हूँ। फिर से मैं यहाँ रिव्यू कर देता हूँ। वी एस स्टेज को इनपुट मिलती है आपके इनपुट स्टेज के आउटपुट से, और वी ए एस यानी कि वोल्टेज एम्पलीफिकेशन स्टेज भी एक कॉमन इमीटर amplifier होता है, आप जानते हैं। कई तरीके से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं इसको। एक तो ये सिंपल रेजिस्टेंस लोडिंग है, यानी कि इसको पावर सप्लाई हमने एक सिंपल रेजिस्टेंस से दी और यहाँ से आउटपुट ले ली, यहाँ से इनपुट इसको मिल गया। दूसरा तरीका है इसको कांस्टेंट करंट चाहिए क्योंकि ये क्लास ए का amplifier है। इस बात को आप अच्छे से गांठ बांध लीजिए कि क्लास ए amplifier का जब भी हम यूज़ करते हैं तो उसको कांस्टेंट करंट पावर सप्लाई चाहिए होती है, तभी वो अच्छा काम कर सकता है। सिंपल छोटे छोटे सर्किट में हम कांस्टेंट करंट सिर्फ रेजिस्टेंस के थ्रू बना लेते हैं, लेकिन जब हमारा सर्किट की पावर रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है तो हम अच्छे तरीके से सर्किट क्रिएट करते हैं। तो दूसरा मैंने आपको ये वेरिएंट बताया था कांस्टेंट करंट के लिए, जो कि आउटपुट से कुछ करंट इसको फीडबैक में वापस देता है। और इस तरीके से कांस्टेंट करंट सप्लाई का जो सोर्स बनाते हैं इसको हम बूट स्ट्रैपिंग बोलते हैं। आपको मैंने डिटेल में बताया था, पिछला वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा जो सबसे बेस्ट है, हम इसको एक कांस्टेंट करंट सोर्स जैसे इस तरीके का हमने बनाया है, इस तरीके का कांस्टेंट करंट सोर्स भी वोल्टेज एम्पलीफिकेशन स्टेज का जो ट्रांजिस्टर होता है उसको हम बना के दे सकते हैं। ये सबसे बेस्ट है। लेकिन जैसा कि फिर मैं आपको बताता हूँ, ये डिज़ाइनर के ऊपर और डिज़ाइन के ऊपर प्रेफर करता है कि किस तरीके का कांस्टेंट करंट सोर्स हमको वी एस स्टेज में देना है। इनपुट और वी एस स्टेज हो गया। अभी हम चलते हैं उसके बाद का हमारा जो स्टेज होता है वो Driver Stage. तो Driver Stage की ज़रूरत क्यों होती है, सबसे पहले ये समझ लीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स जो भी हम आउटपुट ट्रांजिस्टर लगाते हैं उनके बेस को काफ़ी ज़्यादा करंट और वोल्टेज चाहिए होती है। जो वी एस स्टेज है वो ड्राइवर को डायरेक्टली इतनी ज़्यादा करंट और वोल्टेज नहीं दे सकता है, क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पर एक सिंगल ट्रांजिस्टर है तो इसकी कैपेसिटी इतनी ज़्यादा नहीं है। इसीलिए हम वी एस और आउटपुट के बीच में Driver Stage लगाते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट बताना चाहूँगा। आपने मॉसफेट amplifier देखा होगा। फ्रेंड्स, जो मॉसफेट होता है उसका जो गेट होता है उसकी पावर रिक्वायरमेंट ट्रांजिस्टर के बेस के पावर रिक्वायरमेंट की तुलना में काफ़ी कम होती है। या सिंपल वर्ड्स में कहें तो मॉसफेट को ड्राइव करना ट्रांजिस्टर को ड्राइव करने से बहुत आसान होता है, कम लोड पर ही मॉसफेट ड्राइव हो जाता है। इसीलिए अगर आप मॉसफेट amplifier बहुत सारे देखेंगे तो वी एस स्टेज के बाद ही हम वहाँ पर मॉसफेट लगा सकते हैं। वी एस स्टेज आराम से इतनी पावर दे देगा कि अगर आउटपुट में मॉसफेट लगा हुआ है एक या दो पेयर तो आराम से हम उन्हें ड्राइव कर सकते हैं।
इसीलिए अगर आप कुछ सर्किट की स्टडी करेंगे तो पाएंगे कि मॉसफेट amplifier में वी ए एस स्टेज के बाद डायरेक्ट आउटपुट स्टेज आ जाती है। बिकॉज हम मोस्टली ट्रांजिस्टर्स का यूज़ करते हैं amplifier में, इसलिए हमें ड्राइवर ट्रांजिस्टर का भी यूज़ करना पड़ता है ताकि हमें इनफ करंट और वोल्टेज मिल जाए आउटपुट ट्रांजिस्टर को चलाने के लिए। यहाँ पर एक बहुत इंटरेस्टिंग बात और मैं आपको बताना चाहता हूँ। अभी तक आपका जो इनपुट स्टेज था और वी एस स्टेज था, ये सारा कुछ काम क्लास ए में हो रहा था, यानी कि जो भी इनपुट वेव हमारी है ये ट्रांजिस्टर इसको क्लास ए में एम्पलीफाई कर रहे थे, यानी कि पूरे साइकिल को एक ट्रांजिस्टर ही एम्पलीफाई कर रहा था। ठीक इसी तरीके से ये एक सिंगल ट्रांजिस्टर वी एस स्टेज में पूरे साइकिल को पॉजिटिव और निगेटिव साइकिल को एम्पलीफाई कर रहा था। लेकिन अब यहाँ से कंडीशन बदल जाती है। अब Driver Stage में और आउटपुट स्टेज में पॉजिटिव साइकिल के लिए हम एक ट्रांजिस्टर यूज़ करेंगे और वेव के निगेटिव साइकिल के लिए एक ट्रांजिस्टर यूज करेंगे। यहाँ पर जो ऊपर वाला ट्रांजिस्टर है जो कि पॉजिटिव से हमारे लगा हुआ है, वो इस वेव के पॉजिटिव पार्ट को एम्पलीफाई करेगा, यानी कि सिर्फ इस हिस्से को एम्पलीफाई करेगा, इस हिस्से को एम्पलीफाई ये नहीं करेगा। ठीक इसी तरीके से ये जो नीचे वाला ट्रांजिस्टर है वो आपके वेव के नीचे वाले हिस्से को एम्पलीफाई करेगा, निगेटिव पार्ट को, और पॉजिटिव पार्ट को एम्पलीफाई नहीं करेगा। और दोनों यहाँ पर मिलके हमारा पॉजिटिव और निगेटिव वेव इस तरीके से आ जाएगी। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था वी ए एस स्टेज को चलाने के लिए भी कांस्टेंट करंट सोर्स की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर देखिए पॉजिटिव ये डायरेक्ट आ गया है, ये रेजिस्टेंस वगैरह यहाँ पर लगा होता है, ये सब हम बाद में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर एक कांस्टेंट करंट सोर्स भी लगा हो सकता है। तो यहाँ पर आप मान लीजिए कि दो ट्रांजिस्टर की हेल्प से आपने एक कांस्टेंट करंट सोर्स बना के लगा दिया। तो ये देखिए दोनों ड्राइवर्स के बेस को वी ए एस के आउटपुट से जोड़ दिया है और ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर भी हमारे कॉमन इमीटर amplifier मोड में ही लगे हुए हैं। ये बहुत ही सिंपल रिप्रेजेंटेशन है एक्चुअली। इस तरीके से अगर हम लगाते हैं तो इन ट्रांजिस्टर के बेस के बायसिंग पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं रह जाएगा। इसीलिए हम यहाँ क्या करते हैं कि कभी-कभी एक डायोड लगा देते हैं, इनको बायसिंग डायोड बोला जाता है, तो इनकी प्रॉपर बायसिंग हो जाती है। और कभी-कभी इसके साथ एक रेजिस्टेंस भी लगा देते हैं। इन ड्राइवर ट्रांजिस्टर के बेस की जो भी करंट और वोल्टेज रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से ये रेजिस्टेंस लगा देते हैं। और इसको प्रीसेट भी आप लगा सकते हैं जिससे कि आप इन ड्राइवर ट्रांजिस्टर की बायसिंग वोल्टेज को कंट्रोल कर सकें। तो इस तरीके से प्रॉपर हमारा एक बायसिंग ड्राइवर ट्रांजिस्टर को मिल गई। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बताता चलूँ कि जो भी मैं आपको चीज़ें बताता हूँ यहाँ पर उसके बहुत सारे वेरिएशन है। जैसे वी एस भी है, डबल वी एस मिलेगा, कैस्केडेड वी एस मिलेगा, डार्लिंगटन वीएस मिलेगा, बहुत सारे टाइप के वीएस मिलते हैं। और कभी-कभी आपको डबल वीएस भी मिलेगा, यानी कि यहाँ का वीएस एक अलग होगा, इस साइड का वीएस एक अलग होगा, क्योंकि कोई कोई डिज़ाइन क्या करते हैं, इस ड्राइवर ट्रांजिस्टर के लिए ये सर्किट बिल्कुल अलग रखते हैं और इस ड्राइवर ट्रांजिस्टर के लिए एक और सर्किट यहाँ पर रखते हैं। तो उस हिसाब से कभी-कभी इनपुट स्टेज में 12-12, 18-18 ट्रांजिस्टर भी हो जाते हैं। वीएस में आपके तीन भी हो सकते हैं, छः भी हो सकते हैं ट्रांजिस्टर, और कभी-कभी 10 या 12 ट्रांजिस्टर भी वीएस में हो सकते हैं, अगर बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन हमारे डिज़ाइनर ने बनाया है। लेकिन मैं यहाँ आपको सिंप्लीफाइड फॉर्म में दिखा रहा हूँ। आप देख रहे हैं कि as a driver transistor input wave के पॉजिटिव पार्ट को एम्पलीफाई करने के लिए हमने एनपीएन ट्रांजिस्टर का यूज़ किया है और निगेटिव पार्ट को एम्पलीफाई करने के लिए पीएनपी ट्रांजिस्टर का यूज़ किया गया है। इसको कप्लीमेंट्री सिमेट्री बोलते हैं। तो आपको Driver Stage का मैं वेरिएशन भी दिखा देता हूँ यहाँ पर। अगले डायग्राम में मैं आपको थोड़ा और क्लियर करके बताता हूँ। इनपुट स्टेज को मैंने हटा दिया है, वीएस से लिया है। तो वीएस स्टेज में आप देख रहे हैं कि हमारा एक मेन वीएस ट्रांजिस्टर है और वीएस पर आप जानते हैं कि एक मिलर कैपेसिटर भी लगता है। मिलर कैपेसिटर मैंने आपको बताया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है amplifier की स्टेबिलिटी के लिए। यहाँ पर जो बायस के कंट्रोलिंग के नेटवर्क थे उसकी जगह पर हमने एक ट्रांजिस्टर लगा दिया है और एक प्रीसेट लगा दिया है। तो इसको हम बोलते हैं कि बायस स्प्रेडर बोलते हैं सर्किट। ये क्या करता है कि बायस की रेंज को थोड़ा बढ़ा देता है। हम बहुत कम से लेके बहुत ज़्यादा तक में जो ड्राइवर का बायस है वो इस प्रीसेट की सहायता से सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर ट्रांजिस्टर लगाने का एक बहुत बड़ा फ़ायदा है, जो कि हमारे सारे इंडियन डिज़ाइन जो है इसकी वजह से फेल हो रहे हैं। कोई भी ट्रांजिस्टर आप जानते हैं सिलिकॉन का बना होता है और सिलिकॉन हमारा हीट के लिए सेंसिटिव होता है। तो इस ट्रांजिस्टर को अगर आप ड्राइवर ट्रांजिस्टर या आउटपुट ट्रांजिस्टर के साथ चिपका कर यूज़ करेंगे, यानी कि सेम हीट सिंक पर यूज़ करेंगे, तो उनके टेम्परेचर को ये सेंस करेगा। इस टेम्परेचर के हिसाब से इस ट्रांजिस्टर का कंडक्टेंस चेंज होगा और इस तरीके से ये टेम्परेचर के हिसाब से आपके Driver Stage और आउटपुट स्टेज की बायसिंग को ऑटोमेटिक कंट्रोल करेगा। इंडियन amplifier जो भी मार्केट में बिक रहे हैं, ऑनलाइन बिक रहे हैं, मैंने देखा है बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जो बायस ट्रांजिस्टर का यूज़ करते हैं। दूसरी बात, कई सर्किट में मैंने देखा है कि बायस ट्रांजिस्टर यूज़ कर रहे हैं लेकिन उसको हीट सिंक के साथ यूज़ नहीं करते हैं। यही एक रीज़न है कि गर्म होने पर आपका amplifier ख़राब हो जाता है। तो इसको मैं आगे और डिटेल में बताऊंगा कि किस तरीके से इसका यूज़ करना है। और वीएस स्टेज के लिए एक सीसीएस मैंने यहाँ पर दिया हुआ है। वो कांस्टेंट करंट सोर्स हमारा ट्रांजिस्टर का बना हुआ हो सकता है, रेजिस्टेंस का बना हुआ हो सकता है, या सिंपल हमारा बूट स्ट्रैपिंग के थ्रू हो सकता है। यहाँ पर जो वेव है हमारी वो इस तरीके की है और इस ट्रांजिस्टर ने वेव के पॉजिटिव पार्ट को सिर्फ एम्पलीफाई किया है और इस ट्रांजिस्टर ने वेव के निगेटिव पार्ट को एम्पलीफाई किया है। ड्राइवर ट्रांजिस्टर भी हम बहुत तरीके से सेलेक्ट करते हैं, जैसे कि अगर बहुत ही सिंपल कोई आगे तीस पचपन उनतीस पचपन है तो उनको बहुत ज़्यादा करंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो कोई भी simple N P N P N P transistor आप यहाँ पे ले सकते हैं। थोड़ा सा पावरफुल अगर है आपको तो बी डी एक सौ उनतालीस चालीस लेते हैं, टिप फोर्टी वन फोर्टी टू लेते हैं। तो इस तरीके से जितनी हमारी आगे की पावर रिक्वायरमेंट होती है उसी तरीके से हम ड्राइवर ट्रांजिस्टर यूज करते हैं। लेकिन ड्राइवर ट्रांजिस्टर भी कई सारे वेरिएशन में आउटपुट ट्रांजिस्टर के साथ यूज होता है। ये कॉन्फ़िगरेशन मैंने आपको सिंपल बताया। कई बार आप देखते हैं कि ड्राइवर ट्रांजिस्टर के इमीटर से जो भी रेजिस्टेंस निकलता है वो डायरेक्ट हमारे आउटपुट से जुड़ जाता है। कई बार ये आउटपुट से ना जुड़ के डायरेक्ट सामने वाले के बेस से जुड़ता है। तो इसका कई कॉन्फ़िगरेशन है। जब आउटपुट स्टेज के बारे में मैं आपको बताऊंगा तो वहाँ इसके बारे में मैं आपको ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा। यहाँ पर सिर्फ एक वेरिएशन मैं आपको Driver Stage का बताना चाहता हूँ, वो है टी ई एफ यानी कि ट्रिपल इमीटर फॉलोवर। कई बार हमारी ऐसी रिक्वायरमेंट होती है कि हम एक बहुत ही पावरफुल amplifier बनाना चाहते हैं, जैसे कि 500 वाट से ऊपर का amplifier, 1000 2000 वाट का। नॉर्मली इस तरीके का Driver Stage आपकी 2-3 पेयर तक के आउटपुट ट्रांजिस्टर को आराम से चला सकता है। लेकिन आप जानते हैं 500 वाट 1000 वाट के amplifier में फाइव पेयर से लेके 10 पेयर 20 पेयर तक के आउटपुट ट्रांजिस्टर यूज होते हैं। उस जगह पे क्या होता है कि इस पे लोड बढ़ता है ड्राइवर ट्रांजिस्टर पर, और जब ड्राइवर ट्रांजिस्टर पे लोड बढ़ता है तो ये लोड हमारे वी एस स्टेज पर भी बढ़ता है। तो वी एस स्टेज पे लोड बढ़ता है तो बिकॉज क्योंकि क्लास ए amplifier की आउटपुट बहुत ही लिमिटेड होती है, हम उसे ज़्यादा ओवरलोड नहीं कर सकते हैं, तो तुरंत ही हमारा amplifier ओवरलोड हो जाता है और उसकी आवाज़ फट जाती है। महसूस होने लगता है कि बेस फट रही है। वो सब इसी वजह से होता है जब हमारा ड्राइवर ट्रांजिस्टर आउटपुट ट्रांजिस्टर्स को एनफ पावर सप्लाई नहीं कर पाता है तो हमारी आवाज़ फटने लगती है। उसके लिए हम एक ड्राइवर ट्रांजिस्टर से एक और ट्रांजिस्टर को ड्राइव करते हैं। देखिए इसको हम ट्रिपल इमीटर फॉलोअर बोलते हैं, टी ई एफ स्टेज। तो देखिए ये फर्स्ट ड्राइवर है हमारा, उसके बाद एक और ड्राइवर हमने लगा दिया। नेक्स्ट जो Driver Stage है उसके ट्रांजिस्टर जो है वही P N P N P N P रहेंगे, लेकिन इससे ज़्यादा पावर के रहेंगे। हमारा प्री Driver Stage जो है वो अगर 10-10 वाट के ट्रांजिस्टर हैं तो यहाँ पर हमें 25-30 वाट का ड्राइवर ट्रांजिस्टर लेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे कि जो आउटपुट हमारा ट्रांजिस्टर है मेन, तो ये टी ई एफ हो गया। तो ये जो टी ई एफ स्टेज जो होती है ये सबसे पावरफुल होती है और बड़े-बड़े एम्पलीफायर्स में यही यूज़ किया जाता है। कई बार आपने देखा होगा कि ट्रांजिस्टर वाले amplifier में भी ड्राइवर ट्रांजिस्टर का यूज़ नहीं किया जाता है, सीधे वी ए एस से आउटपुट स्टेज को लगा दिया जाता है। ये ऐसे पॉसिबल होता है कि कुछ ट्रांजिस्टर्स हमारे आते हैं जैसे T I P one four two, T I P one four seven, और बी डी डब्ल्यू सीरीज़ के, उन ट्रांजिस्टर्स को हम डार्लिंगटन ट्रांजिस्टर बोलते हैं। डार्लिंगटन ट्रांजिस्टर के अंदर Driver Stage इनबिल्ट होती है। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए इसके अंदर एक और ट्रांजिस्टर बना हुआ है। तो अगर आप टिप 142 या 147 का यूज़ कर रहे हैं तो आप बिना ड्राइवर के वी एस स्टेज से डायरेक्टली amplifier को चला सकते हैं। बहुत सारे मैन्युफैक्चरर अपने amplifier का कंस्ट्रक्शन इजी करने के लिए इस तरह के डार्लिंगटन ट्रांजिस्टर यूज करते हैं। तो इस सर्किट से आपको आइडिया हो गया होगा कि Driver Stage किस तरीके से काम करता है। तो अगले वीडियो में मैं आपका आउटपुट स्टेज कवर करूंगा। तो जब आउटपुट स्टेज के वेरिएशन मैं बताऊंगा तो Driver Stage के वेरिएशन भी उसी के साथ आपको कवर हो जाएंगे। और उम्मीद है कि आपका प्यार और सपोर्ट मेरे चैनल पर इसी तरीके से बरसता रहेगा। इसी के साथ ओके एंड बाय फ्रेंड्स।